वारा बोल्ट। गुड बॉर्णिंग एव्रीवन आज हम जियो सिटी की हेल्प से हम इस ग्राफ शीट के ऊपर पॉइंट्स कैसे लोकेट करते हैं यह समझेंगे। जैसे कि आप देख रहे हो कि इस ग्राफ शीट के ऊपर हमने जियो सिटी का एक मॉडल बनाया है और उसमें हमने डिफ्रेंट बिल्डिंग्स को सिंबल्स की फॉर्म में शो किया है। तो जैसे अगर हम बच्चों से एक क्वेशन करते हैं कि what is the location of school in this जियो सिटी तो जो स्टुडेंट्स है वो पहले सबसे पहले जो स्कूल का सिंबल है वो देखेंगे। और फिर graph sheet की उपर s point को locate करने की कोशिश करेंगे। जैसे s point यहां पर शो हो रहा है तो यहां पर जो student है वो देखेगा कि यहां पर x की जो value है वो 2 है और y axis की तरफ जो value बन रही है वो भी 2 है तो its coordinate is 2,2 तो इस तरीके से different जो buildings हैं उनके locations के उपर different type के questions बच्चों से पू असर करेंगे।